देखिए, करना ये है लाल ईटा को टेस्ट करने के लिए, बस अगर साइड में ईटा है क्या कीजिए, रेंडमली कोई दो ईंट लीजिए, एक ईंट और दो ईंट। इस दो ईंट को क्या करना है, आपस में टकरा के देखना है। ज़रा समझिएगा, अगर टकराएंगे, अगर आपका ये मेटलिक साउंड आ रहा है, मेटल सा साउंड आ रहा है, तो it means क्या हुआ कि ये ईंट जो आपका क्वालिटी में बहुत अच्छा है। तो ये एक तरीका है, और कुछ नहीं। और इसके बाद आपको ये भी देखना है, जो भी ईंट हम यहाँ पर देख रहे हैं तो इसका जो है शेप और साइज, अगर हम बात करें इसका, जो इसका शेप रहता है इंडिया में जो बनता है, ये आपका यहाँ से यहाँ तक 9 इंची का रहता है और ये आपका 4 इंची का, बहुत जगह 4.5 इंची का ही बनाते हैं। और इसका जो है ये रहेगा आपका 3 इंची का, मतलब 9 इंची इंटू 4 इंची इंटू 3 इंची, ये आपका साइज हो गया ईंट का। पहला है कि दो ईंट को टकराने से अगर मेटलिक साउंड आ रहा है, मेटलिक को हम डिफाइन कर देते हैं, जब भी कोई मेटल का धातु को टकराएंगे तो टन से आवाज़ करता है, उसी तरीके से अगर शेप में अगर आवाज़ आ रहा है तब आपका ईंट एकदम A1 quality का है। इसको और भी टेस्ट करने का हम तरीका बताएंगे। तो दो चीज़ मैंने बताया, शेप साइज, दूसरा जो है ये मेटलिक साउंड। अब ज़रा यहाँ पे देखिए कि क्योंकि जब साइड में कभी ईंट आता है तो आप वहाँ पे पता नहीं कर पाते हैं कि भाई कि ये ईंट जो है सही है या गलत है, ये नंबर 1 का ईंट दिया है कि या कि डुप्लीकेट कोई जो है मतलब कि 1 नंबर ईंटा, 2 नंबर ईंटा और 3 नंबर, 3 तरह का ईंटा होता है। तो 1 नंबर ईंटा है कि नहीं उसको बताने का मैंने आपको तरीका बताया, क्योंकि भाई पैसा लगा रहे हैं 1 नंबर में और 1 नंबर बोल करके जो है डीलर आपको चिपका दिया 2 नंबर का ईंटा, ये तो गलत हो जाएगा ना। तो चेक करने का तरीका बताया। और एक और चीज़ देखिए, और क्या है, ब्रिक ब्रोकन को लेकर के जो है, अब एक टेस्ट और हम कर लेते हैं कि भाई दो टेस्ट बताया, शेप साइज और मेटलिक साउंड, दूसरा है ब्रिक ब्रोकन। अगर हम कोई भी एक रेंडमली ब्रिक लेते हैं, ठीक है, इस ब्रिक को लेकर के हम जाएंगे और जब कोई भी RCC member के ऊपर जो है, जहाँ पे RCC member है, हम यहाँ पे दिखा देते हैं, तो इसके ऊपर हमको जो है ज़रा ये ब्रिक लेकर आया मैं, इसके ऊपर हमको गिरा देना है। अगर ये टूटा नहीं, गिराने के बाद जितना आपका हाइट है वहाँ से गिराने के बाद टूटा नहीं, मतलब आपका जो है ये अच्छा क्वालिटी का ईंट है, ठीक है। तो तीसरा टेस्ट मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं फोर्थ, चौथा टेस्ट को लेकर के। चौथा टेस्ट जो आपको ध्यान देना है वो ये है कि जब भी कभी आप जो भी ईटा है, ईंट के ऊपर अगर आप नाखून से, नेल से ऐसे करेंगे, अगर साइन नहीं बन रहा है, मतलब देखिए कोई साइन नहीं बना, मतलब ये अच्छा क्वालिटी का ईटा है। नहीं तो बहुत जगह क्या होता है कि इस नेल से ऐसे ऐसे करने से जो है ये पूरा जो है साइन बनने लगता है, ठीक है। एक ये हो गया। अब क्या करना है, पचमा क्या है, ज़रा ध्यान दीजिएगा। इसी ईंट को क्या करेंगे आप, इसको तो इसका पहले वज़न आप नाप लीजिएगा, ठीक है, वज़न इसका कितना है। फिर इसको जो है आपको आराम से जो है पानी में डुबो देना है। कब तक के लिए डुबोएंगे इसको, आपको जो है 24 घंटा के लिए डुबोना। अब देखिए बबल बबल टाइप का निकल रहा है। और पहले वजन नाप लिए, फिर 24 घंटा के लिए इसको डुबो दीजिए। अगर फर्स्ट क्लास ब्रिक है ये आपका 15 से 20% इसका वज़न जो है बढ़ जाएगा। अभी जो भी वज़न है वो नाप लिए, फिर कल जो है इसी समय आपको जो है इसको फिर से मेज़र कर वेट कर लेना है। तब आपको जो है पता चल जाएगा कि भाई ये अगर 15% वेट इसका बढ़ गया, जितना इसका वेट है, मतलब अच्छा क्वालिटी का ईंट है ये, ठीक है। मतलब कि अगर उससे ज़्यादा अगर ऑब्जर्व कर रहा है पानी, तब ख़राब क्वालिटी का ईंट आपको मिल गया है। ये है ईंट का ऑन साइट जो है टेस्ट करने का तरीका। एक और चीज़, अब इसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो कि आपका लेबोरेटरी में टेस्ट होता है, तो उसका अगर हम बात करें, ये आपका रेंज होता है 2.5 न्यूटन पर mm स्क्वायर। अब बोलेंगे सर आप क्या बोल रहे हैं, उसका compressive strength 2.5 newton पर mm स्क्वायर, या नहीं तो अगर हम केजी में बात करें तो इसका जो है आएगा 105। ज़रा ध्यान दीजिएगा, हम फर्स्ट क्लास ब्रिक की बात कर रहे हैं, 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, मतलब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ हो गया। इसको हम थोड़ा लिख के आपको समझाते हैं। पहला मैंने बताया ना तो न्यूटन पर स्क्वायर में 3.5 न्यूटन पर mm स्क्वायर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, यानी तो 105 kg पर cm square ये आपका हो गया। ये कितना फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए।
ठीक है। और इसमें हमें जो है फर्स्ट क्लास ब्रिक ही जो है इस्तेमाल करना है घर बनाने के लिए, क्योंकि उसका जो स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा रहता है। तो हुआ क्लियर कि नहीं हुआ बताइए। रेड ब्रिक को टेस्ट करने का तरीका मैंने जो है हाइट से गिरा के भी दिखाया। अगर वो पूरा तरह दो टुकड़ा नहीं होना चाहिए, बता रहा, अगर दो टुक गिरने के बाद दो टुकड़ा हो जा रहा है, ख़राब क्वालिटी का है। ये देखिए अभी पानी में है ये, आराम से 24 घंटे के लिए इसको आप छोड़ दीजिए। 24 घंटे बाद आपको रिजल्ट ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा कि भाई इसका वेट को हिसाब से। अब वो तो हम अभी दिखाएंगे नहीं, आप आराम से जो है इसको 24 घंटा बाद जो है टेस्ट कर लीजिएगा कि भाई कितना वेट आ रहा है। और मैं नापने वाला तो आपके पास साइट में होगा ही ना, तो कहीं दूसरा जगह से भी आप मपा सकते हैं। तो जो भी ईंट आता है आपके साइट में, जो भी लॉट में, आपको इसी तरीके से जो है टेस्ट करके चेक करना है। हाँ, अगर याद रहे, अगर आप टकरा भी रहे हैं दो ईंट को, अगर वो टकराते के साथ ही जो है टूट जाए, तब वो ख़राब क्वालिटी का आपने जो है ईंट आपको मिल गया, तो उसको भी इस्तेमाल नहीं करना, उसको रिटर्न करवा दीजिए। बोलिए भाई कि ये ईंट हमको नहीं चाहिए, दूसरा ईंट भेजो, ठीक है। क्योंकि वो नंबर 2 नंबर चाहे 3 नंबर का ईंट आपको दे दिया। हमेशा जो है 1 नंबर का ही ईंट इस्तेमाल करना है। बस इतने था दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि ये सारा चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा और कोई भी तरह कन्फ्यूजन नहीं रहा होगा। और हाँ, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए ज़रूर इसको जो है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ख़ास करके जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल में एक बेल आइकन बन जाए, सब क्लिक कर दीजिए। उससे बेनिफिट बस ये होता है, जब जब civil engineer deepak kumar को नया वीडियो आपके लिए लेकर आएगा सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में दिखेगा। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।